Welcome back to our channel the spice syndicate. आज हम आपके साथ शेयर करने जा रहे हैं घिया के रायते की रेसिपी, जो सिर्फ 10 मिनट में प्रिपेयर हो जाता है। आप एक काम करना कि घिया को कुकर में उबाल के रख लेना और इतने घिया उबलेगी इतने आप प्रिपेयर कर सकते हैं रेसिपी। सबसे पहले हमने कुंडी सोटे में गार्लिक को पीस लिया अच्छे से। यहाँ पे मम्मी गार्लिक पीस रही हैं। हमारे यहाँ तो मतलब कुंडी सोटे में ही पीसते हैं हरियाणा में। आप चाहें तो मिक्सी का यूज़ भी कर सकते हैं, लेकिन जो टेस्ट कुंडी सोटे में आता है वो उसमें नहीं आएगा मिक्सी वाले पीसने में। फिर हम जो उबले हुए घिया है उसको ऐड कर लेंगे कुंडी सोटे में ही और उसको भी अच्छे से पीस लेंगे गाइस। इसका अच्छा पेस्ट बन जाएगा, तब तक इसको आराम से पीसते रहेंगे। यहाँ पे मैं और मम्मी अपनी बातें भी कर रहे थे और मम्मी यहाँ पे आराम से पीस रही थी। व्लॉगिंग करने का एक फ़ायदा हो, हुआ है कि मुझे पता चल गया कि खाना बनाने में कितनी मेहनत लगती है। तो यहाँ पे जैसे आप देख सकते हैं कि हम अच्छे से इसको पीस रहे हैं। अब हम लेंगे दही। दही अपने घर की है तो इसको अच्छे से फेंट लेंगे पहले, ऐड करने से पहले। जो हमारा पेस्ट है उसको हम दही में ऐड करेंगे। मम्मी यहाँ पे दही को फेंट रही है ताकि गांठ ना बने। और अब हम इसमें ऐड कर देंगे हमारा घिया और गार्लिक का पेस्ट। अब थोड़े से अनियन भी ऐड कर देंगे फॉर द टेस्ट. आप चाहे तो टमाटोज़ भी ऐड कर सकते हैं, लेकिन हम सिर्फ अनियन ही ऐड करते हैं रायते में। You can customize it according to your taste guys, no worries. अब हम प्रिपेयर कर रहे हैं इसका छोक। ये सबसे इंटरेस्टिंग पार्ट होता है गाइस। मम्मी ने अपनी चिमनी ऑन करी, गैस ऑन करी, घी लिया, थोड़ा सा जीरा डाला और अब रेडी हो जाएगा हमारा छोक। अब मम्मी ऐड करेंगे इसमें थोड़ी सी हल्दी। जैसे ही जीरा काला होने लगेगा मम्मी उसमें हल्दी ऐड कर देती हैं। देखो गाइस, मम्मी ने आग लगा दी किचन में। ये देखने में बहुत ही अच्छा लगता है जब ऐसे होता है, ऐसा लगता है कि कोई प्रोफेशनल कुक कुक कर रहा है यहाँ पे। अब हम इस चौक को अपने इसमें ऐड कर देंगे और ये बन गया हमारा रायता। लास्ट में हम ऐड करेंगे इसमें रेड चिली एंड नमक। तो हमारा रायता हो जाता है रेडी। मुश्किल से सात आठ मिनट लगती हैं गाइस। ट्राई ज़रूर करना, बहुत टेस्टी लगता है और हेल्दी भी बहुत होता है।